नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में बात करते हैं अब तक की बड़ी ख़बरों की उड़ी हमला भारत को मिला अमेरिका का साथ आतंकियों पर कारवाई करे पाक अमेरिका की सुरक्षा सलाहकार सुसेन राइस ने अपने भारती समकष अजीद दोभाल को फोन किया और उड़ी आतंकी हमले की निंदा करते हुए कहा कि वाइड हाउस पाकिस्तान से सयुक्त राष्ट द्वारा आतंकी घोशित किये गए समुहों से निपटने तथा उनका सफाया करने के लिए प्रभावी कारवाई करने की अपेक्षा रखता है राष्ट्रे सुरक्षा परिशत के प्रवक्तार नेट प्राइस ने कहा कि राजदूत राईस ने बार बार हमारी ये अपेक्षा दोहराई है कि पाकिस्तान सयुक्त राष्ट द्वारा आतंकी घोशित किये गए समुहों व्यक्तियों और उनसे संबद्ध गुटों का सफा जवानों तथा उनके परिजनों के प्रती समवेदना भी व्यक्त की 9-11 विध्यक पर उबामा का वीटो खारिस अमेरिकी संसद ने राष्ट्रपती बराक उबामा को उस समय बड़ा जटका दिया जब 9-11 विध्यक पर उनके वीटो को ध्वनीमत से खारिस कर दिया खै उबामा ने 9-11 हमलों के पीडितों के परिजनों को सौधी अरब के खिलाफ मुकदमे की इजासत दिये जाने वाले विध्यक के खिलाफ वीटो का इस्तिमाल किया था इस वीटो के खारिस होने से आतंकबात के प्रायोजकों के खिलाफ नयाए अधिनियम अब कानून बन गया है प्रतिनिती सभा में उबामा के वीटो के खिलाफ 348 सांसदों ने मत दिया जबकी उसके पक्ष में 76 सांसदों ने सीनेट में वीटों के खलाव सत्यावन मत पड़े जबकि उसके पक्ष में केवल एक ही मत रहा पाकिस्तानी सैनिकों ने नियंदरन रेखा पर की गोली बारी उड़ी आतंकी हमले के बाद संखर्ष विराम का एक बार और उलंगन करते हुए पाकिस्तानी सैनिकों ने पुधवार को जम्मू कश्मीर के पुँच जिले में नियंदरन रेखा पर भारतिय ठिकानों को निशाना बनाकर गोली बारी की पुलिस अधिकारी ने कहा कि पाकिस्तानी सैनिकों ने शाम पुंच जिले के साबजियान इलाके में छोटे हतियारों से गोलिबारी की गोलिबारी में कोई हताहत नहीं हुआ उड़ी आतंकी हमले के दो दिन बाद 20 सितंबर को पाकिस्तानी सैनिकों ने कश्मीर के इसी सेक्टर में सीमा पर संघर्ष विराम का उलंगन किया था